हेलो एवरीवन, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है मेरे चैनल Tim Ratan में। फ्रेंड, यूट्यूब का एक शानदार न्यू अपडेट आ चुका है, जिसमें कि अब हर किसी के Youtube channel पर इस तरीके का एक QR code मिलेगा और इस QR code को आप अपने व्हाट्सएप में, अपने फेसबुक में, आप जहां चाहे वहां इसे शेयर कर सकते हैं। और जब लोग आपके इस QR code को स्कैन करेंगे तो वो डायरेक्ट आपके Youtube channel पर पहुंच जाएंगे, जहां पर वो आपके Youtube channel के वीडियो को आसानी से देख पाएंगे। इसके साथ ही वो आपके Youtube channel को भी आसानी से सब्सक्राइब कर पाएंगे, जिससे कि आपके Youtube channel पर व्यूज भी बढ़ेगा, उसके साथ ही आपके Youtube channel पर सब्सक्राइबर भी बढ़ेंगे। तो फ्रेंड, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आपके Youtube channel ka QR code आपको कहां से मिलेगा और इसे आप कैसे ले सकते हैं। तो अपने Youtube channel ka QR code लेने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में अपने YouTube application को ओपन कर लेना है। इसके बाद अब यहाँ पर आपको सबसे नीचे के साइड कॉर्नर में यहाँ पर आपको अपने इस प्रोफाइल वाले आइकन पर जहाँ यू लिखा है यहाँ पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद अब यहाँ पर आपको सबसे ऊपर के साइड अपने चैनल नेम वाले इस ऑप्शन में यहाँ पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद अब यहाँ पर आपका YouTube channel इस तरीके से ओपन हो जाएगा। तो अब यहाँ पर आपको सबसे ऊपर के साइड इस थ्री डॉट वाले आइकन पे क्लिक करना है। इसके बाद अब यहाँ पर आपको ऊपर के साइड शेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद अब यहाँ पर नीचे के साइड आपको तीन ऑप्शन मिलते हैं। इसी में यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है QR code का, तो यहाँ पर आपको QR code पे क्लिक करना है। इसके बाद अब यहाँ पर आपके YouTube channel ka QR code इस तरीके से आपके सामने आ जाता है। तो आप चाहे तो यहाँ से आप अपने इस QR code को स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, या फिर नीचे के साइड आपको एक ऑप्शन मिल जाता है सेव टू कैमरा रोल का, तो यहाँ पर आपको सेव टू कैमरा रोल वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके YouTube channel ka QR code आपके फ़ोन की गैलरी में सेव हो जाएगा। उसके बाद आप अपने इस QR code को अपने व्हाट्सएप में, अपने फेसबुक में, आप जहां चाहे वहां इसे शेयर कर सकते हैं। तो चलिए अब आपको बता देता हूं कि इस QR code को कैसे स्कैन करते हैं। तो स्कैन करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में अपने गूगल को ओपन करना होगा। गूगल को ओपन करने के बाद अब यहाँ पर ऊपर के साइड सर्च वाले ऑप्शन में इधर साइड में हमें एक आइकन मिलता है गूगल लेंस का, तो यहाँ पर गूगल लेंस पे क्लिक करना है। इसके बाद अब यहाँ पर अपने फ़ोन की गैलरी से उस QR code को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है जिस QR code को यहाँ पर स्कैन करना है। तो चलिए फ़िलहाल के लिए मैं यहाँ पर अपने ही YouTube channel के QR code को सिलेक्ट कर लेता हूँ।
QR code select करने के बाद अब यहाँ पर थोड़ा सा इस तरीके से स्कैन होता है। स्कैन होने के बाद अब यहाँ पर QR code के ऊपर हमारे YouTube channel का लिंक आ जाता है। तो जब लोग इस लिंक पे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट यहाँ पर हमारे YouTube channel पर इस तरीके से पहुँच जाएंगे, जहाँ पर वो हमारे YouTube channel के वीडियो को आसानी से देख पाएंगे और हमारे YouTube channel को भी आसानी से सब्सक्राइब कर पाएंगे। तो फ्रेंड, इस तरीके से आपके YouTube channel पर व्यूज भी बढ़ेंगे और उसके साथ ही आपके YouTube channel पर सब्सक्राइबर भी बढ़ेगा। तो वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने फ्रेंड एंड फैमिली में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और साथ ही हमारे YouTube channel को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें।